सब्सक्राइब कीजिए techno Vikrant Channel को और बेल आइकन बजाइए, ऑल कीजिए लेटेस्ट अपडेट वीडियो देखने के लिए।
हेलो दोस्तों, techno vikrant में आप सभी का स्वागत है। फाइनली रियलमी वालों ने अपने Realme GT Neo 2 के अंदर Realme UI 4.0 based on Android 13 का new software update rolling out करना स्टार्ट कर दिया है। और इस अपडेट को मैंने अपने डिवाइस के ऊपर अपडेट करके इसका जो टेस्टिंग है पूरी तरह से कंप्लीट कर लिया है। और इस वीडियो में मैं इसी अपडेट के बारे में बताऊंगा कि आपको कौन-कौन से न्यू फीचर्स देखने को मिलता है, कौन से बग्स फिक्स हुए हैं, साथ ही इसका बैटरी परफॉर्मेंस किस टाइप से देखने को मिलता है, इसका गेम परफॉर्मेंस किस टाइप से देखने को मिलता है, इसके अलावा और क्या कुछ न्यू चेंजेस देखने को मिलता है। तो यहाँ पर मैं इस अपडेट का फुल डिटेल बताने वाला हूँ दोस्तों, तो इसके लिए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अब यहाँ पर बग्स और फीचर्स वगैरह के बारे में बात करने से पहले यहाँ पर आप डिवाइस डिटेल चेकआउट कर सकते हैं। उसके लिए हम चलते हैं सेटिंग के अंदर नीचे की साइड अबाउट डिवाइस में। यहाँ पर देखेंगे आपको Realme UI के साथ ऑफिशियल वर्जन देखने को मिलता है और Realme GT Neo 2 का मॉडल नंबर RMX double three seven zero देखने को मिलता है। बात की जाए इस अपडेट के बेसिक इंफॉर्मेशन की, तो यहाँ पर आपको 13.1.0.504 ब्रैकेट में EX01 करके न्यू अपडेट देखने को मिलता है। और इस अपडेट का जो साइज है 5.83 GB का है और ये आपको Realme UI 4.0 के अपडेट के साथ ऑफिशियल वर्जन देखने को मिल जाता है। अब दोस्तों बात की जाए इस अपडेट के बाद इसके एंड्रॉयड सिक्योरिटी पैच की, तो यहाँ पर आपको एंड्रॉयड 13 के अपडेट के साथ फिफ्थ जुलाई 2023 का latest enhance Android system security देखने को मिलता है इस अपडेट के साथ।
इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की, तो सिस्टम के अंदर यहाँ पर सिस्टम में जो भी छोटे मोटे नॉन इशू थे उसको यहाँ पर फिक्स करके पूरे के पूरे सिस्टम परफॉर्मेंस और उसके ओवरऑल सिस्टम स्टेबिलिटी को ऑप्टिमाइज एंड इम्प्रूव किया है, जिससे कि और भी बेटर एक्सपीरियंस देखने को मिलता है इस अपडेट के साथ। साथ ही दोस्तों यहाँ पर जो डायनामिक कंप्यूटिंग इंजन है उसको यहाँ पर और भी इम्प्रूव और ऑप्टिमाइज किया है, जिससे कि जो आपका battery life, apps experience, speed वगैरह जो है और भी बेटर देखने को मिलता है। साथ ही दोस्तों इस अपडेट को करने के बाद मेरे को यहाँ पर अभी तक कोई भी frame drop issue, lagging issue वगैरह देखने को नहीं मिला है। लेकिन दोस्तों मैंने काफी सारे यूजर्स से कंफर्म किया है, तो यहाँ पर किसी किसी यूजर को अभी भी लेगिंग इशू और फ्रेम ड्रॉप इशू देखने को मिलता है और काफी सारे यूजर को बेटर एक्सपीरियंस के साथ स्मूथ परफॉर्मेंस देखने को मिलता है।
इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की तो वो आपको मिलता है दोस्तों सेटिंग के अंदर, नीचे की साइड पासवर्ड एंड सिक्योरिटी के अंदर सिस्टम सिक्योरिटी को क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आपको गूगल प्ले सिस्टम अपडेट देखने को मिलता है। ये दोस्तों पहले फर्स्ट जून 2023 का गूगल प्ले सिस्टम अपडेट देखने को मिलता था, लेकिन इस अपडेट के बाद अगर आप गूगल प्ले सिस्टम को अपडेट करते हैं तो आपको फर्स्ट जुलाई 2023 का latest Google Play system update देखने को मिल जाता है। इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की तो वो आपको मिलता है दोस्तों सेटिंग के अंदर, मोबाइल नेटवर्क के अंदर।
यहाँ पर दोस्तों मोबाइल नेटवर्क के कनेक्शन को इम्प्रूव कर दिया है, उसकी स्टेबिलिटी को इम्प्रूव किया है, जिससे कि जो नेटवर्क अप डाउन वगैरह का प्रॉब्लम होता था वो यहाँ पर फिक्स हो चुका है। आपको बेटर एक्सपीरियंस के साथ मोबाइल नेटवर्क कनेक्शन देखने को मिलता है।
इसके अलावा बात की जाए अगले फीचर्स की तो यहाँ पर दोस्तों इस अपडेट के बाद आपको सबसे बड़ा फीचर्स ColorOS 13.1 या फिर कहिए कि Realme UI 4.1 का न्यू फीचर्स देखने को मिल चुका है।
यहाँ पर देखेंगे दोस्तों, आप जैसे ही नोटिफिकेशन पैनल में जाएंगे तो आपको कुछ इस टाइप से नोटिफिकेशन सेक्शन देखने को मिलता है। हालांकि दोस्तों ये देखने में सेम दिखता है, लेकिन यहाँ पर आप गौर से देखेंगे तो आपको इसका जो छोटे छोटे टोगल्स आइकन्स हैं वो चेंज देखने को मिलता है।
पहले दोस्तों इसका जो आइकन्स है वो आपको लाइन में देखने को मिलता था, I mean box type के देखने को मिलता था जो कि खाली रहता था, जिसको अब फिल करके डार्क साइड में देखने को मिल जाता है।
आप देख सकते हैं दोस्तों साइड बाय साइड मैं यहाँ पर दिखा रहा हूँ ColorOS 12 और 13 में केवल बॉर्डर लाइन के साथ एप्स का आइकन देखने को मिलता है, लेकिन ColorOS 13.1 में यहाँ पर आप जो बॉर्डर लाइन है वो पूरे के पूरे फिल हो चुका है,
वो आपको डार्क शेडो में देखने को मिल जाता है।
साथ ही दोस्तों यहाँ पर जो ब्राइटनेस बार है वो भी उसी टाइप का देखने को मिलता है। पहले ये केवल बॉर्डर लाइन के साथ देखने को मिलता था, लेकिन अब यहाँ पर पूरा बॉर्डर लाइन जो है फिलअप हो चुका है,
वो आपको डार्क शेडो में देखने को मिल जाता है। इसके अलावा बात की जाए अगले फीचर्स की, अगर दोस्तों आप होम स्क्रीन को जैसे ही पिंच करते हैं तो यहाँ पर आप नीचे की साइड देखेंगे तो आपका जो wallpaper, icon, widgets, layout, transition, more करके ऑप्शन देखने को मिलता है वो आपको डार्क शेडो में देखने को मिल जाता है। पहले दोस्तों इसका जो आइकन्स है वो आपको लाइन में देखने को मिलता था, I mean box type के देखने को मिलता था जो कि खाली रहता था, जिसको अब फिल करके डार्क साइड में देखने को मिल जाता है। आप देखेंगे ये आपको ColorOS 13.1 में देखने को मिलता था, जिसे यहाँ पर अब ऐड कर दिया है।
साथ ही आपको न्यू मिनिमलिस्टिक आइकन्स देखने को मिलता है। इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की तो वो आपको मिलता है दोस्तों सेटिंग के अंदर, एडिशनल सेटिंग के अंदर, एक्सेसिबिलिटी में। यहाँ पर दोस्तों अगर आप विजन में जाते हैं तो आपको न्यू टॉक बैक फीचर्स देखने को मिल जाता है। यहाँ पर दोस्तों ये टॉक बैक पहले भी था, लेकिन इसको और भी बेटर तरीके से ऑप्टिमाइज करके जो इमेज, फोटो, एप्स वगैरह जो रहता है उसको यहाँ पर रिकॉग्नाइज करके अनाउंसमेंट करता है।
इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की तो यहाँ पर दोस्तों आपको न्यू जेन मोड एप्स देखने को मिलता है, जिसमें आपको दो मोड देखने को मिलता है, एक डीप जेन मोड, एक लाइट जेन मोड। साथ ही दोस्तों यहाँ पर डैशबोर्ड का ऑप्शन भी देखने को मिल जाता है। तो आपको यहाँ पर जेन मोड का न्यू वर्जन देखने को मिलता है, जिसके थ्रू दोस्तों आपको और भी बेटर लुक के साथ जेन मोड देखने को मिलता है।
इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की तो वो आपको मिलता है दोस्तों सेटिंग के अंदर नीचे की साइड स्पेशल फीचर्स में। यहाँ पर दोस्तों आपको स्मार्ट साइड बार का फीचर्स देखने को मिलता है, जिसके अंदर आप जाते हैं तो यहाँ पर आपको न्यू लेआउट या न्यू डिजाइन देखने को मिलता है। पहले दोस्तों स्मार्ट साइड बार को हाइड करने या शो करने का ऑप्शन जो है आपको कुछ इस टाइप से नेम लिखा हुआ साइड में बटन देखने को मिलता था, लेकिन दोस्तों यहाँ पर आप देखेंगे आपको न्यू लेआउट के रूप में देखने को मिलता है, जिसके थ्रू दोस्तों आप अपने साइड बार को ऑटो हाइड रखना है या डू नॉट हाइड करके रखना है, आपको यहाँ पर लेआउट के रूप में न्यू ऑप्शन देखने को मिल जाता है।
इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की तो वो आपको मिलता है दोस्तों सेटिंग के अंदर स्पेशल फीचर्स में। यहाँ पर दोस्तों स्पेशल फीचर्स में सबसे नीचे में सिंपल मोड देखने को मिलता है, जिसको यहाँ पर और भी बेटर इम्प्रूव और ऑप्टिमाइज किया है। यहाँ पर दोस्तों आपको न्यू विजिट्स के साथ ट्यूटोरियल्स देखने को मिल जाता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं easier to see, higher volume, simple setting. आप इसके थ्रू आप कैसे सिंपल मोड को यूज करना है आप यहाँ से सीख सकते हैं, देख सकते हैं। तो आपको यहाँ पर सिंपल मोड का ऑप्टिमाइज और इम्प्रूव वर्जन देखने को मिल जाता है। बात की जाए यहाँ पर बैटरी परफॉर्मेंस की तो यहाँ पर जो बैटरी परफॉर्मेंस है इस अपडेट के बाद काफी ज्यादा बेटर देखने को मिलता है। लेकिन दोस्तों किसी किसी यूजर को काफी बुरा परफॉर्मेंस देखने को मिलता है, काफी ज्यादा बैटरी ड्रेन हो रहा है और किसी किसी यूजर को काफी बेटर बैटरी परफॉर्मेंस देखने को मिलता है। लेकिन कुछ कुछ यूजर को यहाँ पर काफी ज्यादा बैटरी ड्रेनिंग का प्रॉब्लम फेस करना पड़ रहा है। बाकी जो ओवरऑल बैटरी का परफॉर्मेंस है वो काफी सारे यूजर को बेटर परफॉर्मेंस देखने को मिलता है। लेकिन दोस्तों अगर आप चार्जिंग करते हैं तो इसका जो चार्जिंग स्पीड है वो सही देखने को मिलता है, बट चार्जिंग के टाइम पर आपको थोड़ा हीटिंग इशू देखने को मिल जाता है। एंड गाइस बात की जाए इसके गेम परफॉर्मेंस की, यहाँ पर जो गेम परफॉर्मेंस है वो आपको बेटर देखने को मिलता है। लेकिन दोस्तों अगर कुछ ज्यादा टाइम तक गेम खेलते हैं तो आपको थोड़ा फ्रेम ड्रॉप इशू और लेगिंग इशू देखने को मिलता है। बाकी जो ओवरऑल गेम का परफॉर्मेंस है यहाँ पर काफी स्मूथ और स्टेबल देखने को मिल जाता है। साथ ही दोस्तों अगर आप गेम खेलते हैं तो आपको ज्यादा हीटिंग इशू देखने को मिल जाता है। तो ये रहा इस अपडेट का फुल रिव्यू। दोस्तों ये अपडेट आपको मिला है कि नहीं मिला है मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। तो इतना ही था दोस्तों इस वीडियो में। वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूले। मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care दोस्तों।